सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका रिवाइव Coding में। और यहाँ हम यार बेसिक Installation और Setup कर रहे होंगे ताकि हम React Router DOM को अपने एप्लीकेशन में यूज़ कर सकें। तो पहले तो यार मेरे को React की एप्लीकेशन बनानी पड़ेगी, राइट। फिर मेरे को अपना पैकेज इंस्टॉल करना पड़ेगा और फिर मैं फाइनली कंफर्म करूँगा कि पैकेज इंस्टॉल हुआ है कि नहीं, ठीक है। तो अपनी React एप्लीकेशन बनाने के लिए मेरे को सबसे पहले आना पड़ेगा मेरे मान लो ब्राउज़र पे, क्योंकि यार मैं Vite का यूज़ करना चाहता हूँ, इससे React एप्लीकेशन काफ़ी तेज़ी से बन जाती है। तो आप लिखो क्रिएट React विद Vite। अब जो Vite वाली सबसे पहली साइट आप इसको ओपन करोगे, ओपन करने के बाद आप स्लाइड थोड़ा सा नीचे करोगे और आपके ये कमांड मिल जाएंगी। तो यार React की एप्लीकेशन बनाने के लिए बस मेरे को एक छोटा सा काम करना है, ये जो लास्ट वाला है ना जहाँ व्यू लिखा हुआ है, ठीक है, इसको हम चेंज करके React कर देंगे, ठीक है। और नाम यार मैं अपने हिसाब से जो भी देना चाहता हूँ मैं दे सकता हूँ। तो चलो अपने टर्मिनल में आते हैं और इस कमांड को पेस्ट कर देते हैं। अब हमें लास्ट में जाके ये जो हमारा व्यू था, सॉरी ये जो मेरा व्यू था, इसको हम चेंज करके React कर देंगे। और React करने के बाद यहाँ जो मेरा एप्लीकेशन का नाम है, मैं इसका एप्लीकेशन का नाम React Router DOM app रखना चाहता हूँ, राइट। नाम चेंज करने के बाद यार हम यहाँ एंटर करेंगे और उसके बाद हमारा एप्लीकेशन क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। React Router DOM के अंदर हम चले जाएंगे और उसके बाद हम इसको ओपन कर लेंगे अपने कोड एडिटर के अंदर। कोड एडिटर में ओपन करने के बाद हमें बेसिकली अभी कोड एडिटर में कुछ नहीं करना, तो हमें यहाँ और एक चीज़ इंस्टॉल करनी पड़ेगी, वो होगा हमारे React Router DOM का पैकेज, ठीक। इसके लिए मैं लिखूंगा npm i और फिर मैं लिखूंगा React Router DOM। इसको एंटर करेंगे और हमारा React Router DOM का पैकेज इंस्टॉल हो जाना चाहिए। अब जब हमारा पैकेज इंस्टॉल हो गया, इसको कंफर्म करने के लिए मुझे जाना पड़ेगा मेरे कोड एडिटर में और यहाँ हम आएंगे पैकेज डॉट जेसन फाइल के अंदर। यहाँ डिपेंडेंसी के अंदर जाके देखते हैं यार क्या मेरा React Router DOM install हो गया, तो यस बिल्कुल इंस्टॉल हो गया। और यहाँ मेरा जो पैकेज है वो 6.2.2 है, ठीक है। तो चलो हमने यहाँ सक्सेसफुली अपना React का एप्लीकेशन बना लिया है। और फाइनली चेक करने के लिए कि यार मेरा एप्लीकेशन चल रहा है कि नहीं, मेरे को क्या कमांड यूज़ करना पड़ेगा, मेरे को यूज़ करना पड़ेगा npm run dev का, ठीक है। बट उससे पहले मुझे इंस्टॉल करने पड़ेंगे अपने सारे packages. इसके लिए मैं लिखूंगा npm i, जिससे मेरे सारे React के packages इंस्टॉल हो जाएंगे। और फाइनली हम हिट करेंगे npm run dev, ये चेक करने के लिए कि मेरा सर्वर चल रहा है कि नहीं। इस पर क्लिक करते हैं और यार देखो यहाँ मेरा React का सर्वर एज it is जैसा चलना चाहिए चल रहा है और सब चीज़ें आराम से काम कर रही है, राइट। तो चलो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे हम किस तरीके से अपना बेसिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे ताकि हम अपने React Router DOM को अपने एप्लीकेशन में यूज़ कर सकें, ठीक है। तो अभी के लिए यार इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and good bye.